हेलो फ्रेंड्स स्वागत करती हूं मैं आप सभी का टार्गेट यूपीटर सीटर चैनल में दोस्तों हम लोग डियलेट फोर समेस्टर के जो दोनों में पेपर्स होते हैं सैचिक प्रबंधन एवं प्रसाशन और प्रारामिक अस्तर पर भासा का विकास उसमें दोस्तों हम ल दोस्तों हम लोग देखेंगे कि विद्याले प्रबंधन का होता क्या है यहां पर देखिए विद्याले प्रबंधन सिच्छा प्रडाली की मूल इकाई है कक्षा में देश के भागे का जिन्मान होता है सही बात है विद्याले प्रबंधन किसी भी संस्था में किसी भी कोई कोई भी चोटी मुटी संस्था हो या कोई भी फैक्टरी हो कोई भी कार खाना हो कोई कोई भी चीज इस तरह की होती है तो वहाँ पर जहां पर भी लोग कठा ग्रूप में काम करते हैं वहाँ पर मैंजमेंट की आऊ सकता पढ़ती है उसी को हम हिंदी में प्रवंधन कहते हैं तो दोस्तों यहां पर भी वही चीज है कि आगर आप विद्याले में पढ़ाने जाएंगे तो आपको वहाँ पर भी विद्याले प्रवंधन उसके लिए आपको पहले से तैयार होना पड़ेगा शीखना पड़ेगा कि क्या होता है तो इसलिए इस पेपर को रखने का उद्दे से ही यही है तो देखिए यहां पर दोस्तो लिखा सिच्छा द्वारा भारती संस्कृति की सुरक्षा की अतरिक्त भविष्य के विकास का भी प्रियास किया जाता है सही बात है सिच्छा सदय भविष्य के लिए दी जाती है को ठारी सिच्छा जोकी 1964 से लेकर 1964 तक था में भी इस प्रकार की संसुतियां दी गई है भारत का एक प्रजात अंतर देश है इसमें सिच्छा का प्रवंधन इस प्रकार किया जाए जिससे प्रजात आंतरिक मोल्यों तथा प्रवंधन काफी हद तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्या होता है अब प्रवंधन की परिभासाएं देख लिए हैरॉल्ड के नुसार दिया है विद्ध्याले प्रवंधन मानवी एवं बहुत इक साधनों से उद्देशों की प्राप्ति के लिए समन्मे करना ह फिर जेम्स लुन्डे के नुसार विद्ध्याले प्रवंधन मुखे रूप से किसी बिस्स्ट उद्देश के लिए प्रयासों को नियोजित समन्मित अब प्रेरित एवं नियन्तृत करने की कला है अब दोस्तों यहां पर देखिए विद्ध्याले प्रवंधन की आउसकता होती है विद्याले समाज का लगुरूप है जहां चात्रों की मानसिक विकास के साथ सारीरिक विकास बौधिक विकास सामाजिक नयतिक और सांस्कृतिक विकास का भी होना आवस्यक है यानि कि चात्र सिर्फ और सिर्फ पढ़ने नहीं आते हैं स्कूल में बलकि यहां पर चात सरवांगीड विकास असंभव नहीं है और अधियम प्रक्रिया को भी दोस्तों यहां पर देखिए लिखा हुआ है विद्याले प्रवंधन के आभाव में ना तो विद्यार्थियों का सरवांगीड विकास ही संभव है और ना ही अधियम प्रक्रिया को प्रभावी बनाया जा सकता है इसलिए विद्यालय प्रबंधन बहुत ही य्याहर अवस्यक है बच्चों के साररीग मानसीक बौधिक सामाजीक नैतिक और सांस्कृति विकास के Target क्रें की बच्चों का सर्वांगीडा विकास होता है वह कहीं न दाल में नहीं ही लಈ혁ने रियों जुदियों पीस्था ओतर की जूद्ऺतिएक झाले में आतिया है यानी कि अब क्या हो रहा है क्या थि रुमम सीख्षा में प्रियों हो रहे हैं बहुत सारी विडियों से भड़ाया जा रहा बच्चों से अब हार o पढ़ाई जा रहा बच्चों को तो यह सब क्या दूस्तों यह सब नमाचार सिछड़ पद्दती है जिससे बच्चों के ग्यान में क्या वरा अनिरंतर विद्दी हो रही है बिद्याले प्रवंधन का प्रमु खुद्दे से सिछड अधिकम प्रक्रिया को सरल रूची करता प्रभावी यों दच्चता पूड बनाना यानि कि बच्चों को इस तरह से सिखाना आए कि वह किसी चीज में दच्च हो चके किसी चीज में वह सीख सके किसी चीज को अच्छे से जिससे वह आगे अपना भाविश्ची सुरक्षित कर सके जिससे चात्रों का आधिगा मस्तर उच बनाया जा सके विद्याले प्रवंदन का प्रमु खुद्दे से उपलग दिभावतित था मानवी साधनों का उचित प्रभाव साली विद्याले प्रवंद्र की विसेस्ता हैं एक प्रभाव साली विद्याले प्रवंद्र की क्या विसेस्ता होनी चाहिए कि इस तरीके से बच्चों को मैनेस करना है वहां के सारे जितने भी काम है उनको अच्छे से का अच्छे से कार्यानवित करना तो यह देखते हैं विद्ध्याले प्रवंधन में लचीला पन विद्ध्याले प्रवंधन की ब्योहारिक्ता यानि की ब्योहार में होना चाहिए विद्ध्याले प्रवंधन का प्रारूप समाज रास्ट्रा राजनिती दर्शन के अनुरूप होना चाहिए विद्ध्याले गातों दोख्तरोग मानव मोल्यों का विकास करना अब दोस्तों यहाँ प्र दएखीृ मैं आप लों को पीडियेफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको पूरे डाउनलोड कर सकते हैं, और चाहे तो आप भी नोट्स बना सकते हैं, चीके दोस्तों, विद्याले प्रवंधन के सिधान्त और विद्याले प्रवंधन के छेतर चलिए देख लेते दोस्तों, आज की जो सिच्छा व्यवस्ता है, उसमें छात्र को केंद्र में रख कर सिच्छा दी जाती है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टन्ट है, लचीरा पल अनुकूलन तथा अस्थाई तो होना, विद्याले प्रवंधन के उद्देश से केंद्रित होना, दोस्तो क्योंकि आपका जो दिर्ग उत्तरी कोश्चन आते हैं, वो लंबे-लंबे आते हैं और वो इसी से आते हैं, इसलिए इसको पढ़ाने का मेरा उद्देश यही है, कि आप लोग इसको गर एक बार पढ़के जाए रहेंगे, तो आप दिर्ग उत्तरी कोश्चन के आंसर आसान करना प्रबंधन के कारियों का आंकलन करना तो इस तरीके से आज हुने विद्याले प्रबंधन का आर्थ और उसका महत्व टॉपिक के बारे में पूरा अध्यायन कर लिया दोस्तों उमीद है मुझे कि आप लोग को यह अच्छा लगा होगा दोस्तों हम लोग डियलेट फॉ से लिंक पर क्लिक करके आपको उसको वहां से डाउनलोड कर लेना है दोस्तों उमीद है मुझे कि आप लोगो को यह दिर्ग उत्री गोस्टन्स करने में आप एक्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगी और दोस्तों अगर चल अच्छा लग रहा हो अगर वीडियो पसंद आ र अच्छे से सारे टॉपिक को समझा भी रहे हैं तो दोस्तों प्लीज आप लोग वैसे ही चैनल के साथ बने रहे हैं और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिये और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमको भी वीडियो बनाए तो आप लोग तक उसका नोटि प्रेवा दो सुझे है